हम लोग बोलते हैं कि आसान है, क्वेश्चन आसान है, आसान है, आसान है। अबे किस बात का आसान है? फट के हाथ मारिए आप लोगों की बार बार क्वेश्चन सॉल्व करने से नहीं आ रहा समझ में, तो किस बात का आसान हो गया आपके लिए? तो आपके लिए चीज़ें आसान नहीं हो सकती, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपके लिए भी कहीं ना कहीं वो चीज़ें आसान हो जाती हैं। क्वेश्चन आपसे कह रखा है कि फोर्थ टर्म किसी एपी का 14 है और उसी एपी का बारहवां टर्म जो है वो 70 है, तो आपको उसका फर्स्ट टर्म बताना। तो ईजी है, फोर्थ टर्म अगर मैं ए फोर कहूँगा तो ये कितना है 14, और ए फोर की वैल्यू होती है ए प्लस के थ्री डी, ये आपके पास 14 दे रखा है इक्वेशन नंबर वन। और आपसे कह रखा है उसका बारहवां टर्म जो है, मतलब ए बारह की वैल्यू आपको दे रखी है कितनी है सत्तर है, तो ए बारह क्या होता है ए प्लस इलेवन डी, ये कितना दे रखा आपको सत्तर, ये इक्वेशन टू। तो आपसे पूछा है कि फर्स्ट टर्म बताओ, तो फर्स्ट टर्म क्या होता है आपको पता है, ए जो होता है ये फर्स्ट टर्म होता है, तो ए को काटेंगे नहीं, आप इनको मैनेज कर लो, डी वालों को, ए वालों को छोड़ दो। तो डी वालों को मैनेज करने के लिए आपको इसमें ग्यारह से मल्टीप्लाई कर देनी है, उसमें तीन से। ऐसा करने से ये हो जाएगा इलेवन ए प्लस के thirty three D is equal to ग्यारह की ग्यारह, चौदह की जब मैं ग्यारह से मल्टीप्लाई करूँगा तो चौदह, चौदह ढाई एक सौ चालीस, एक सौ चालीस प्लस चौदह कितने हो जाएंगे एक सौ चौवन। ठीक है, ऐसे मैं तीन की मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा थ्री ए, तो थ्री ए प्लस ग्यारह तिया तैंतीस इज इक्वल टू सात इक्कीस दो सौ दस। ठीक है, अब इनको सब्ट्रैक्ट कर लो, सब्ट्रैक्ट करने से ये खत्म हो जाएगा thirty three D thirty three D, ग्यारह में से तीन निकालेंगे तो बचेंगे कितने आठ ए, आठ ए। एक सौ चौवन में से जब आप माइनस का दो सौ दस करोगे तो वैल्यू देखो माइनस में आनी है, जब एक सौ चौवन में से दो सौ दस को घटाओगे तो वैल्यू माइनस में आनी है, तो इसका मतलब प्लस वाला तो आंसर होने वाला नहीं है। अब देख लो कितना बचेगा, दो सौ दस और ये है एक सौ चौवन, दस में से चार निकाले छः बचे, यहाँ कुछ नहीं बचेगा, दस में से पाँच निकालेंगे पाँच बचेगा, यहाँ छप्पन आ रहा है सिर्फ फिफ्टी सिक्स, तो ये हो जाएगा फिफ्टी सिक्स माइनस का आठ सत्ते होते हैं छप्पन, तो ए इज इक्वल टू आ जाएगा माइनस के सात के। A is equal to minus के साथ कहाँ दे रखा ऑप्शन नंबर ए के अंदर। तो है ना आसान, आसान चीज़ें तब बनती हैं जब बंदा प्रैक्टिस करनी शुरू कर देता। प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा स्ट्रांग उतने ही ज़्यादा क्वेश्चंस ईजी होते हैं। मेरा हाथ उतर गया यार, मैंने एक एक घूंसा मारा था।